Hello all my dear student, welcome to our channel. जैसा कि आज आपका इंग्लिश का पेपर था और काफ़ी सारे बच्चे बहुत ही ज़्यादा खुश लग रहे थे। क्यों लग रहे थे? क्योंकि इंग्लिश का पेपर काफ़ी सिंपल आया था और काफ़ी मैं देखा काफ़ी सारे बच्चों को टफ भी लगा था। बहुत सारे रीज़न रह गए, उसने आपको प्रैक्टिस नहीं किया रहेगा या तो बहुत सारे रीज़न की वजह से ये सब हो सकता है। और मैं एक्चुअली मेरे जो एरिया की कॉलेज है उसके बाहर गया था मुआयना करने के लिए, बच्चों का एक्सप्रेशन क्या है। तो मैंने काफ़ी सारे बच्चे जो देखे खुश भी थे कि चलो बच्चों को समझ में आ रहा है, काफ़ी सारे बच्चे हैप्पी भी थे। और कुछ ऐसे भी महान आत्माएं दिखी जो चीट लेके आए थे, एक दूसरे को दिखा रहे थे कि ये देखो चीट, ये देखो ये आया था, वो आया था। तो ऐसी गलती करना नहीं, हालांकि पकड़े जाते तो आपका पूरा ही क्या हो जाता, लॉस हो जाता। तो ठीक है, जान तो उसके बारे में मैं आगे आपके बात नहीं करना चाहता। अभी देखो आपको पता रहेगा हिंदी मराठी का पेपर पोस्टपोन्ड हो चुका है। अभी अपने पास 5th March, 6 March, 7, 8 March और अपना पेपर आएगा 9th March को ओसी आएगा सर। मतलब अपने पास सर 4, 5, 6, 7, 8, मतलब टोटल 4 दिन का छुट्टी है। 4 दिन के छुट्टी को आपको प्रॉपर यूटिलाइज कैसे करना है, कैसे स्टडी प्लान करना है, वो इस वीडियो में बताऊंगा। अभी काफ़ी सारे बच्चे जो रह गए, खाली ओसी ओसी पूरा 4 दिन पढ़ोगे तो उससे कुछ होने वाला नहीं है। देखो आपने बहुत अच्छे से पढ़ाई किया, मैं मानता हूँ, स्टार्टिंग आपने बहुत अच्छा साल भर किया, अपन एंड एंड देखा जाता है कि आप एंडिंग में कितना पढ़ाई करते हो, उसका एडवांटेजेस क्या रहेगा, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। क्लियर? अभी एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ आपको पढ़ाई करनी है, क्योंकि बीच में अगर देखा जाए 19 20 एक ही दिन का छुट्टी है, उसके बाद डायरेक्ट 21 को आपका बुक कीपिंग का पेपर आ जाएगा। क्लियर है? तो वो आपके लिए काफ़ी चैलेंजिंग, क्योंकि एक ही दिन का छुट्टी है। अगर 19 तारीख आप जाओगे, मैं तो देखा है 10 बजे ही कॉलेज में बुला लेते, बच्चा अगर 10 बजे ही चला गया। मैं तो काफ़ी सारे बच्चे सॉरी बच्चे को पूछा था कि वो 9 बजे ही सर कॉलेज में कितने बजे बुला लिया था, 9 बजे। 9 से बच्चा 2:30 बजे तक बैठा था बिना खाना पीना खाए। क्लियर है? तो बच्चा वहाँ पर ही फ्रस्ट्रेट हो गया। घर जाके क्या करेगा, 2:30 बजे खाना पीना खाएगा, थोड़े दूर रहे तो 3 साढ़े तीन बजे सो जाएगा और उठेगा कितने बजे, 9-10 बजे उठेगा। सिंपल सा बात है, 9 से बेटा अगर कॉलेज में गया रहेगा तो पूरा थक जाएगा। तो मैं यही बताना चाहता हूँ, उस दिन को तो गिनना ही नहीं, 19 तारीख को गिनना ही, बचा आपके पास 20, एक ही दिन बचा। 21 तारीख को तो आपको बुक कीपिंग का उसका प्रिपरेशन करना है। अभी देखो ओसी का 9 है, 10 11, 11 को डायरेक्ट कैश का आ जाएगा एसपी, मतलब यहाँ पर भी एक ही दिन का छुट्टी है। हालांकि मैक्स वाले को काफ़ी सारा एडवांटेज, 10 के बाद 11 12 1 2, सॉरी 10 के बाद 11 12 13 14, 14 को डायरेक्ट मैक्स का पेपर है, जैसा यहाँ पर आप देख सकते हो। तो सर 5th March को हम किसकी पढ़ाई करें? देखो आपके पास दोनों ऑप्शन देता हूँ। काफ़ी सारे बच्चे ने देखो 5th March है आपके पास, अगर आपको थोड़ा रिलैक्स फील करना है तो आप चाहते हो, अगर आपको अच्छा लगे, देखो 5th और 6 मार्च दोनों का बता रहा हूँ, और 7 और 8 को तो आप लोग कंप्लीटली किसका स्टडी करना है, ये OCM का ही पढ़ाई करना है। क्लियर? 7 और 8 मार्च को OC पे ही फोकस करना है और OC बहुत ही ज़्यादा सिंपल रहता है। और मैं आपके लिए स्पेशल यहाँ पर क्या लेके आऊँगा, रिवीजन लेक्चर हम लाइव ला के आपके लिए लाएंगे। तो सर 5th March को किसका प्रिपरेशन करना है? 5th March को आप चाहते हो तो आपकी मैं उल्टा कर रहा हूँ, 5th March आप चाहते हो तो यहाँ पर बीके बीके मतलब अकाउंट्स का प्रिपरेशन कर सकते हो, और साथ में अगर कुछ बच्चे अगर एसपी वाले रह गए एसपी का भी पढ़ सकते हैं, मैथ्स वाले रह गए मैथ्स का भी पढ़ सकते हैं। मतलब आप थोड़ा एक दो घंटा बीके पढ़ लिया, प्लस साथ में अगर कुछ देखो अकाउंट्स कर रहे हो तो अकाउंट्स प्रैक्टिकल उसके साथ थियरी सब्जेक्ट चुनो। थियरी सब्जेक्ट मतलब आप मेरी मानो तो इको पढ़ाई कर लो, क्लियर है, इको पढ़ाई कर लो तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। और कहा तो आप इको पढ़ाई नहीं करना चाहते तो अगर जो बच्चा एसपी लिया है तो एसपी भी आप पढ़ाई कर सकते हो। सेम एज है यहाँ पर, अभी यहाँ पर आपने एक दिन अकाउंट्स कर लिया तो अकाउंट्स को ज़्यादा फोकस मत करना। अभी बच्चे लोग मैथ्स, देखो मैथ्स ऐसी चीज़ है जो हमें रिमेंबर करनी, प्रैक्टिकल। अभी आपने थोड़ा बहुत यहाँ पर अगर सिक्स मार्च को थोड़ा बहुत आपने अगर फॉर्मूला वगैरह रिवाइज किया तब जाके यहाँ पर आपको हेल्पफुल होगा। तो यहाँ पर आपको बच्चा मैथ्स का ट्राई करो, मैथ्स कर लिया, प्लस साथ में जो बच्चा एसपी वाला रहेगा तो एसपी का पढ़ाई कर लो यहाँ पर थोड़ा। और जो बच्चे एसपी वाले, एसपी वाले को एडवांटेज क्या है, और आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, अकाउंट्स का भी तैयारी कर सकते हो। मतलब अकाउंट्स आपने दो दिन यहाँ पर कर लिया। सर ओसीएम को छूना नहीं है, जी हाँ ओसीएम को छूना नहीं है। ओसीएम आपको सात और आठ तारीख पूरा दो दिन जी भर के पढ़ लो, ईजिली हो जाएगा, क्लियर है। तो आप अभी ओसी पे अभी कल जो बच्चा आज रात को देख रहा रहेगा ये वीडियो या तो कल देख रहा रहेगा तो उनके लिए मैं स्पेशली बता दूँ, अभी पाँच मार्च को आप ओसी लेके मत बैठना, छः मार्च को भी ओसी लेके मत बैठना, बीके एसपी ओसी वो सब लेके बैठना आपके लिए एडवांटेज रहेगा। क्योंकि देखो यहाँ पर बीके में एक ही दिन का हमें क्या है, छुट्टी है, क्लियर है। तो वो बात आप याद रखना। अभी देखो सेम एज सर आगे की स्ट्रेटेजी क्या रहेगी, बस मेरी ये मानो कि ये दो दिन को आपको पूरा यूटिलाइज करना है, क्लियर है। क्योंकि बाद में पढ़ाई की वो सब भूल जाओ, अभी आपने क्या किया उस पर मैटर करेगा, क्लियर है। आपने भले बहुत सारा पढ़ा रहेगा पर एग्जाम टाइम पे वही याद आता है जो एक या दो दिन पहले आप जो पढ़ोगे, जिसका आपने प्रैक्टिस किया रहेगा, वही एंड में आपको काम आता है, क्लियर है। तो ये हो गया। तो नौ मार्च को आपका ओसी हो गया, दस को तो ये अपना है ही नहीं, उसके बाद ग्यारह को किसका आ जाएगा एसपी, मतलब ऑलरेडी हमने यहाँ पर पढ़ लिया है, मतलब बताने की ज़रूरत नहीं है सर। दस तारीख को हमें कौन सा पढ़ना है, एसपी ही पढ़ना है। अगर जो बच्चे वाले मैथ्स रखे तो अच्छा है, डायरेक्ट आप मैथ्स मैथ्स करते जाइए और बीच में एक दो दिन बचा, मतलब आप अगर जो बच्चे दस तारीख को एसपी वाले एसपी पढ़ेंगे, मैथ्स वाले मैं तो चाहूँगा आप बीके या तो इको दोनों में से कोई एक सब्जेक्ट सिलेक्ट करें, क्लियर है। स्पेशली दस तारीख को एसपी वाले बच्चे एसपी का ही पढ़ना, पर अगर मैथ्स वाले बच्चे तो टेंथ मार्च को मैथ्स वाले बच्चे की बात कर रहा हूँ, क्लियर है। ये पूरा किसके लिए, एसपी वाले बच्चे को बता रहा हूँ। सेम एज अ दस मार्च को अगर कोई बच्चा ने अगर मैथ्स लिया रहेगा तो बच्चा किसकी, बीके या तो इको की तैयारी करना, क्लियर है। बीके या तो क्या करना, इको आप पढ़ के करना। मेरी मानो अकाउंट्स का थोड़ा ज़्यादा प्रिपरेशन करना, क्योंकि पहली बार ही ऐसा हो रहा है कि यह जो न्यू सिलेबस है पहली बार एग्जाम हो रही है, तो पेपर मतलब दो धारी तलवार हो सकती है, एक तो सिंपल भी हो सकता है, दूसरा टफ भी हो सकता है। पर मुझे लग रहा है देखो साढ़े तीन घंटा दिया है तो उस हिसाब से थोड़ा पेपर तो लेंथी पूछेंगे ही वो लोग, पर अगर पहली बार एग्जाम थोड़ा सिंपल भी रहेगा, थोड़ा लेंथी भी रहेगा, पर डिफिकल्ट नहीं रहेगा, ईजिली बच्चा अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकता है।
मैंने काफ़ी सारे बच्चों को पूछा सर इंग्लिश में आपको कितना मार्क्स आएगा, सभी ने मुझे आंसर दिया सर 60 प्लस हमें आसानी से आ जाएगा, 60 प्लस मार्क्स इजीली स्कोर हम कर पाएंगे विदाउट एनी डाउट। और काफ़ी सारे बच्चे को ऐसे भी मुझे दिखे, क्या बोल रहे थे, सर मेरा पेपर तो है ना, ये अपना पेपर अगर देखा जाए 2 बजे ख़त्म होना, सर मेरा पेपर तो 1 बजे ही ख़त्म हो गया, तो इसका मतलब तुमने 1 घंटे को प्रॉपर यूटिलाइज नहीं कर पाए। तो हालांकि उस बच्चे के चांसेस कम है, पर हालांकि आपको पता रहेगा इंग्लिश से ऐसा सब्जेक्ट आउट ऑफ मार्क्स नहीं मिले, थोड़े बहुत मार्क्स कट ही सकते। तो देखो 60% मार्क्स आए तो वेल एंड गुड है, अगर 70 60 के ऊपर जितना है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा एडवांटेज, क्योंकि आगे स्कोर करने में आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा। और कॉलेज वाले ने जहाँ तक मुझे लग रहा है आपको अगर मिनिमम की बात करो, मिनिमम 60 मार्क्स तो इजीली स्कोर, और कॉलेज वाले ने आपको 15 मार्क्स तो यहाँ से ही दे दिए रहेंगे। क्लियर है? ये कॉलेज वाले टोटल आपका कितने मार्क्स हो गया, 75% यहाँ पर हो गया। मिनिमम बात करो, मिनिमम 75% तो इंग्लिश का आपका इजीली हो गया। बस अभी आगे के पेपर पे फोकस करिए, डोंट वरी, आगे मैं आपके लिए लाइव लेक्चर लेके आऊँगा जहाँ पर ओ सी एस पी के लिए हम ऑलरेडी हिरेन सर आएंगे, अकाउंट्स के लिए मैं आपके लिए गाइड करूँगा। Till time my dear student, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कीप स्टडी करते रहिए, मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट। और जो बच्चे देख रहे हैं बेटा चीट बीट लेके जाना मत, ऐसी हरकत करना मत। Thank you so much my dear student.